bandhe haath 1973 की हिंदी भाषा की फिल्म है, जिसका निर्माण और लेखन ओपी रल्हन ने किया है। इसमें amitabh bachchan, मुमताज मुख्य भूमिकाओं में हैं, जबकि अजीत, रंजीत, मदनपुरी, असित सेन, ओपी रल्हन, टुन टुन, पिंचू कपूर अन्य भूमिकाओं में हैं। फिल्म का संगीत आर डी बर्मन का है और गीत मजरूह सुल्तानपुरी का है। ये फिल्म शम्मी कपूर की फिल्म मुजरिम 1958 की रीमेक है। श्यामू amitabh bachchan नाम का एक चोर, जिसने चोरी को अपना करियर बना लिया है, अपने गुरु मदनपुरी की मृत्यु के बाद सीधे चोरी करने का फैसला करता है। अतीत में डकैतियों की एक श्रृंखला को अंजाम देने के लिए पुलिस से भागते समय वह एक गांव में पहुंचता है और उसकी मुलाकात दीपक amitabh bachchan भी नामक एक कवि से होती है और वह उसकी सहायता के लिए आता है। इस तथ्य का फायदा उठाते हुए कि दीपक उसका हमशक्ल है, उसने उसे मारकर उसकी पहचान चुराने का फैसला किया। हालांकि वह उसे मारने से पीछे हट जाता है जब उसे पता चलता है कि दीपक पहले से ही एक बीमारी से मर रहा है। दीपक की मौत के बाद उसने उसकी पहचान चुराने का फैसला किया और पुलिस को बताया कि दीपक वास्तव में चोर श्यामू है। हालांकि एक पुलिस इंस्पेक्टर अजीत खान को संदेह हो जाता है कि श्यामू वास्तव में जीवित है और कवि दीपक के रूप में अभिनय कर रहा है। श्यामू से अब कवि दीपक के जीवन में परिवर्तन एक मंच कलाकार और नर्तक माला मुमताज, भारतीय अभिनेत्री, के कारण आया है, जो एक महिला और इंसान के रूप में बेहद खूबसूरत है और जिसे उससे प्यार हो जाता है। एक ही स्टेज कंपनी रूपकला थिएटर का हिस्सा होना उसके लिए वह अपनी पुरानी पहचान को पूरी तरह खत्म करना चाहता है, लेकिन उसे पता चलता है कि दीपक को रजनी कुमुद छुग्यानी से प्यार था, जो एक महिला अधिकार कार्यकर्ता है और उसी करोड़पति सेठ हरनाम दास की बेटी है।